हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने प्लेटफॉर्म टीचिंग जंक्शन पे। तो फ्रेंड्स, हम आज बात करेंगे यूपी पुलिस, जो यूपी पुलिस के मामले में पेपर लीक की बात हुई थी उसको लेकर के कुछ बड़े खुलासे हो रहे हैं, जिसमें ED ने भी अपना छापा मार दिया है। अब ये क्या मुद्दा है, क्या मामला है, इन सब पर बात करेंगे। सिपाही भर्ती पेपर लीक मामले में एक बड़ा एक्शन लिया गया और यहाँ पर जो बड़े एक्शन लिए गए इसमें सीबीआई और ED ने अपनी दखलंदाजी पेश कर दी है और उन सभी साथियों को यहाँ पर बिल्कुल आपको अगर हम बात करें कि यहाँ पर आप सभी को न्याय मिलेगा। जो बच्चों ने इतनी मेहनत से यूपी पुलिस की प्रिपरेशन की थी, पेपर हुआ, पेपर के बाद पेपर लीक के मामले आए, पेपर रद्द हुआ और इसको लेकर के अब जो सरकार है, यूपी गवर्नमेंट है, वो बड़ी तेज से स्ट्रिक्ट हो चुकी है। तो आइए हम देखते हैं इसमें बड़ा एक्शन क्या लिया गया और किस तरीके से इसके मामले को आगे बढ़ाया गया है। अगर यहाँ आप देख सकते हैं, एक न्यूज आपको दिख रही है, सिपाही भर्ती पेपर लीक के मामले में ED ने दर्ज किया केस, पहली बार मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में जांच होगी। ठीक है, मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट, जहां पर पैसों की खरीद फरोख्त या पैसों को लेन देन के आधार पर यह पूरी तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग का केस बन गया है, जहां पर इस ED इसकी पूरी तरीके से पुख्ता जांच करने वाली है। उत्तर प्रदेश में पेपर लीक के मामले करने वाले किसी गिरोह की पहली बार मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में जांच होगी। ED जल्द ही जेल में बंद सभी आरोपियों से पूछताछ करने वाली है। ये सभी सबसे बड़ा एक मुद्दा था यूपी में पेपर पुलिस का, जहां पर 60 लाख अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा था, है ना। अगर हम बात करें 60 लाख भर्ती के सापेक्ष लगभग 50 लाख 50, अगर हम बात करें कितनी वैकेंसी थी, टोटल वैकेंसी की बात करें 60,000 वैकेंसी थी, 60,000 पद थे और इसके सापेक्ष 50 लाख बच्चों ने फॉर्म भरा था और उनके सपने को यहां पर देखा जाए तो सबसे ज्यादा तार-तार हुआ है। उन सभी ने परीक्षा दी, बेचारों ने इतनी मेहनत करी, परीक्षा दी और बाद में इस ऐसा देखने को मिलता है कि पेपर लीक का मामला सामने आया और इसके बाद पेपर को रद्द करना पड़ा, जिसमें हम सारे टीचर्स ने भी खूब सहयोग किया, पूरी तरीके से ऑनलाइन ऑफलाइन आप सभी के लिए आवाज बनकर खड़े रहे। तो दोस्तों, बहुत जल्द ही इस पर सख्त कार्यवाही की जाएगी और यूपी पुलिस की जो परीक्षा है जल्द ही आपके लिए फिर से अनाउंस की जाएगी यूपी गवर्नमेंट के द्वारा। जून में इस अनाउंस किया जाएगा और परीक्षाएं जुलाई से अगस्त में जरूर कराई जाएगी। तो अपनी प्रिपरेशन आप करते रहिए और जुड़े रहिए हमारे इस प्लेटफॉर्म से, बने रहिए और फ्रेंड्स इस सेशन को शेयर करिए अपने सभी फ्रेंड के साथ जो भी यूपी पुलिस की प्रिपरेशन कर रहे थे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलेंगे अगले नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you so much to all, thanks for watching my video.